गाइस गुड मॉर्निंग एंड वेल्कम बैक टू दा न्यू ब्लॉग और अभी बज रहे हैं सुबहें के ग्यारा है तो आज थोड़ा लेट हो गया उटने में फिर कि कल मैं उट गया था साड़े आड़ बजे के करीब और आज भी उठाता साथ बजे बट फोड़ा सुबह सुबह थंड़ा था तो मैं लेटा तो नीदी नहीं खुला उसके आधी 11 बजे उठा लभी टेस्ट्रूम ने कूड़ा डालने के लिए जा रहे हैं तो टेस्ट्रूम आज देख रहे होंगे फतरनाक दूप वाला मौसम हो गया है तो रूम में आ गया है 11 बजेश हो चुका है मिलते हैं ब्रेकफास्ट में अगर पहली पर आया है तो सब्सक्राइब करके बहले गंद वाली जएगा तो गाइस स्कान वाइर करके रेडियो हो चुके है और ब्र सब्सक्राइब करते हैं फिर फोड़ा देर में लेंच वागर भी बनाना है वी शिप चला है तो जल्दी से बनाते हैं जारे पचास हो चुका है तो डीड़ वजे तक अगर ना प्रेफास्ट सोरी लंच कर लेते हैं तो फिर आराम से इनिकल पाएंगे वरना तो उससे ज्य वोदी का सब्जी है तो कल मतल पिछली रात में सब्जी लाया था एंड जपान प्री विट सम्टेशी ही है तो गैस लज करते हैं और 15 मिनाट में निकल जाएंगे और मिलते हैं आपसे आपसे सामके बच चुके 5 में 30 और चलते हैं थोड़ा हलका फुलका चाय वगर आप प आपका आप इस ब्सकाने वखे तो अब को पर चया प्रोड़ा है अब के रात मां उसम हो दो पूरा बारिश हा गया था जाय बैंद है फिर मिलते हैं उसके पिलाल शफिप्ट पर रही चुका सब्सक्रीन विर उसी क्या बैक नाता है यह पर ऐना भी कर चिकन क्राइब कर लेग में यहाँ का आक्रणालों काफी खेमक्राइब तंधूरी रोटी बला 2000 आपकी करने में चाहिआ राएंगे अपर दीखाते हैं क्या लिका रहा है वैसे आपको बता ही चिकन लेख कबाब लेकाए था मेरे पास रोटी और सब्सक्राइब तो इस अब ही कहा लेंगे तो एक बार फ्रेस होते हैं आपको दिखाते हैं कंप्लीट में दस बच के 34 मिनट हो चुके हैं और फाइनली डिनर कड़ते हैं तो मैं लेक आया था ये चिकन लेक कबाब साथ में मिला प्याज और नीबू और साथ में ये हरी चटनी थी एंड मेरे पास सुबह दोपहर में जो बना के गया था चपाती साथ में ये अलू और बोधी का सबज कि यह सब है आज के दिनर में खाते हैं और थोड़े दिर में ब्लॉग वगार एडिट करेंगे बढ़ताने उनको दूलेंगे और पिर आज का कारिकर्म स्वाप सो जाएंगे आपको आज की ब्लॉग में थोड़ा बहुत अच्छा लगावाद लाएंगे तो मिलते हैं खल नए ब्लॉग में थांक्स पर वाचिंग टेक्टियर गुडबाए